हेलो फ्रेंड्स वेरी वार्म वेलकम टू जी आरेस टेक्निकल दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा क्लास्टेंट सी बीए सी बोट सोसल साइंस का पत्र जिसमें आया था 2017 में ये प्रश्ण और 37-37 के एंसर भी मैं आपके लिए उपलब्द कराऊंगा तो दोस्तों आज का जो सेशन है वो सी बीए सी कलास्टेंट बोट सोसल साइंस का है जो की 2017 में आया था फूल पेपर है एक से लेके 30 तक प्रश्ण है और 37 उसके एंसर भी है तो चलिए देखा जाया है समेटिव एसेस्टमेंट टू सोसल साइंस तीन गंटे का एक्जाम हुआ था टोटल माक्स था 90 और अब आके देखा जाया प्रश्ण तो पूछा गया था who wrote the song बंदे मात्रम नेक्स प्रश्ण था name the state related to national waterway नमबर तीन तो केरला होगा उपर वाला का बंकिम चंदर चटर जी होगा थार्ड नमबर का होगा explain the meaning of selection interest group तो दोस्तों इन सभी का जो answer है वो last में मिलेगा जो 30 प्रश्ण आप देख लेंगे उसके बाद में आपको इन सभी का answer भी दिखाऊंगा तो यह रहा 10 सिगार 12 13 14 15 यह 16 फिर 17 18 29 फिर 21 यह बहुत important है यह वाला कि अभी निशन स्टेट बील्डिंग प्रोसेस इन जर्मनी आफ्टर 1849 यह रहा 22 साल्ट मर्च यह तेईश रिनुवेबल इनर्जी रिसोर्सेस यह 24 25 26 27 28 28 28 में गलोब्लाइजेशन हमेशा आते रहता है फार्मल सेक्टर अफ क्रेडिट यह भी 27 नमबर भी आते रहता है 28 27 27 रिपीट होते रहता है यह रहा 29 नमबर तो देख लिजिए आप अच्छे से और यह मैप वर्क है मैप वर्क मैप आएगा दोठो यह 29 का मैप है दोनों मैप वर्क था फिर यह 30 का मैप वर्क है इस नमबर का यह लिजिए और इन सभी का अब एंसर देखिए तो पहला प्रश्ण बंदे मातरम कौन लिखा था तो बंकिम चंद्र चट्रपाद्ध्या लिखे थे नेक्स्ट है कि नेशनल वाटरवेश नमबर तीन तो केरला तो इसी तरह एंसर आप देख लिजिए अच्छे से वीडियो को पाउज करकर करके यह ड्राग ड्राग बास्टर चंद्रपूर बेल्ट इसको भी याद कर लिजेगा मैनुफेक्टिरिंग इंडॉस्ट्री देंस एंड इफेशियंट नेट्वर्क अफ ट्रांस्पोर्ट यह भी यह पंद्रह नमबर है पॉपुलर स्ट्रागल अफ नुवा नेपाल एंड लिभिया यह डिमक्रेशी मस्ट लूक आप्टर दे इंट्रेस्ट अपॉल वैलू अफ डिमक्रेशी देख लिजे ट्रांस्पेरेशी ले जी टी में सी यह सारा है और फिर यह रूल अफ लोन लोन का रूल देख लिजे यह देखिए 20 तक पहुँच चुके हैं हम लोग यह जर्मानी युनिफिकेशन एक आइस नमबर और यह रहा यह बाइस नमबर यह तई 23, 24 यह रहा 25, 26 यह रहा 27, डिमेरिट मेरिट लिखना है गलोबलाइजेशन बेनिफित अफ गलोबलाइजेशन यह बहुत इंपॉर्टेंट है इसको याद करना न भूलिएगा यह देखे मैप वरक आ गया नाकपूर कहा है डांडी कहा है सब दिया हुआ है और यह देखिए चेक भी है तो बस आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे हस्ते मुस्कुराते हुए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना न भूलिएगा इसी के साथ जाहिंद वने मातरम